अस्सलामुअलैकुम, मैं जुलेखा अरफात जुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा घर पर होममेड यानी कि shezwan chutney. बहुत ही मज़ेदार लज्जतदार बनती है और बाहर से बहुत ज़्यादा बेहतर बनती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी schezwan chutney बनाते हैं आज। चलिए, ये है 100 ग्राम सूखी हुई कश्मीरी लाल मिर्च। अच्छा, इसकी अगर डंडी हो तो तोड़ दीजिएगा और बीच में से दो टुकड़े कर कर ये जो बिज्जे जैसे मैं निकाल रही हूँ ना, ऐसा दो टुकड़े कीजिए, बिज्जे निकालिए और साइड पर रखते जाइए। इसी तरीके से सारी सूखी लाल मिर्च के बिज्जे निकाल लीजिए। अच्छा, यहाँ पर मैंने लिए हैं कश्मीरी लाल मिर्च ली है, आप भी कश्मीरी लीजिएगा क्योंकि ये ज़्यादा स्पाइसी नहीं होती है और इसका कलर ज़्यादा होता है। तो ये देखिए सारे मैंने बिज्जे निकाल लिए हैं। अब इसके अंदर है ना, आप अच्छे से गर्म पानी कर कर डाल दीजिए। गर्म पानी हम इसके लिए डाल रहे हैं सो दैट हमारा जो प्रोसेस हमें करना है इसको सॉफ्ट करने का और हमारी ये जो मिर्च है उसे फुलाने का और सॉफ्ट करने का, तो वो जल्दी हो जाएगा। तो इसे आप अच्छे से मर्ज कर दीजिए पानी के अंदर इस कदर और इसे ढक कर एक डेढ़ घंटे के लिए साइड पर रख दीजिए। जब फूल जाए, अब जितना भी समय लगे, जब अच्छी फूल जाएंगी आप देख सकते हैं और ऐसी सॉफ्ट हो जाएंगी तो नितारते जाएं और इसमें मिक्सर जार के अंदर डाल दीजिएगा। अच्छा, जब आप ऊपर ऊपर से लीजिएगा सो दैट जो बिज्जे हैं इसमें भी आपको नीचे बिज्जे दिखेंगे, सो इसी कदर लीजिएगा कि ऊपर ऊपर से ही आप लेंगे। देखिए बिज्जे है ना इसके अंदर, तो मैं उसे फेंक देती हूँ और इसमें सारे जितने आप निकल सके उतने हमने बिज्जे निकाले और इसे बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए। मैं बिना पानी डालकर ब्लेंड कर रही हूँ, आप चाहें तो हल्का सा बहुत कम पानी डालकर ब्लेंड कीजिएगा क्योंकि ज़्यादा पानी डालना नहीं है, मैं तो डाल ही नहीं रही हूँ। और इसे ये देखिए इस तरीके से ब्लेंड कर लीजिए ऐसे। अब कढ़ाई या फ्राई पैन लीजिए, चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और इसमें थ्री फोर्थ कप जितना तेल डाल दीजिए। मेरी लोहे की कढ़ाई है तो मुझे थोड़ा स्मोकी फ्लेवर देना है, तो सबसे पहले मैं फास्ट आंच करके अच्छा धुएंदार तेल को गर्म कर रही हूँ और उसको फिर चूल्हा बंद कर दूंगी और फिर हल्का ठंडा होगा ना फिर आगे का प्रोसीजर करूंगी। लेकिन आपकी नॉर्मल कढ़ाई या फ्राई पैन हो तो आप जैसे हम नॉर्मली गर्म करते हैं वैसा गर्म कर लीजिए। अच्छा गर्म हो जाए तेल तो एक कप जितना बारीक कटा हुआ लहसुन डाल दीजिए और वन फोर्थ कप जितना बारीक कटा हुआ अदरक डाल दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए एक मिनट तक फास्ट आंच पर फ्राई कर लीजिए। मेरा चूल्हा मैंने बंद कर दिया था तो मैंने फिर से चालू कर दिया है। अब इसे एक मिनट आपने फ्राई करना है, बार बार चलाते रहिएगा। इस कदर फ्राई कीजिएगा कि जले ना, हमें वहाँ जलाना नहीं है, हमारे ना ही लाल करना है, हमारे लहसुन को हल्का सा पका लेना है। तो जब एक मिनट हो जाए तो यहाँ पर ये जो सारे हमने पीस के रखे हैं, ये जो पेस्ट मिर्ची का, ये सारा डाल दीजिए। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जब अच्छा मिक्स हो जाए तो चूल्हा कर दीजिए स्लो आंच और इसे ढक कर दो तीन मिनट तक ढक कर पकने दीजिए। जब दो तीन मिनट हो जाए तो खोल लीजिए ढक्कन को और इसे मीडियम आंच कर कर तीन मिनट फिर से पका लीजिए, लेकिन बार बार चलाते रहिएगा जब आप मीडियम आंच पर पका रहे हैं तो।
अच्छा, यहाँ पर मैंने पानी बिल्कुल भी नहीं डाला था, तो मैंने तीन मिनट स्लो आंच पर पकाया ढककर और तीन मिनट मीडियम आंच पर पकाया, टोटल छः मिनट हुई। लेकिन अगर आपने पानी फ़र्ज़ करो डाला है तो आप क्या कीजिए, स्लो आंच पर चार पाँच मिनट पकाइए और फिर मीडियम आंच करके तीन चार मिनट पका लीजिए। हमारा मेन मकसद है कि ये थोड़ी पक जानी चाहिए और जो तेल है वो अच्छे से छूटने लगे, बस वहां तक हमें इसे पकाना है। चलिए तीन मिनट हो चुके हैं पकाते हुए मीडियम आंच पर, आप देख सकते हैं बार बार मैं चला भी रही थी। तो अब चूल्हा कर दीजिए स्लो आंच और अब हम इसमें बस दूसरी चीज़ें डाल देते हैं। इसमें डाल दीजिए दो टेबलस्पून सिरका, एक छोटा चाय का चम्मच नमक या स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं, आधा छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर या फिर सफ़ेद मिर्चों का भी डाल सकते हैं पाउडर, दो टेबलस्पून शक्कर, दो छोटे चाय के चम्मच सोया सॉस, मेरा ये वाला लाइट वाला है, आप डार्क वाला भी डाल सकते हैं, तीन टेबलस्पून टमाटर सॉस डाल दीजिए। मैं हल्का सा चूल्हा मीडियम आंच कर देती हूँ और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जब अच्छा मिक्स हो जाए, चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और इसे मैं दो तीन मिनट तक स्लो आंच पर पकने देती हूँ। जब तेल छूटने लगे दो तीन मिनट के बाद तो इसका चूल्हा कर दीजिए बंद। बढ़िया पक जाती है ना तो कलर आप देखेंगे हल्का सा डार्क हो जाता है, तो ऐसी ही होनी चाहिए। और आप देख सकते हैं माशाल्लाह क्या बढ़िया बनी है। और आप टेस्ट कर लीजिए, अगर कुछ कम ज़्यादा लगे तो डाल दीजिएगा। मैंने अच्छा रूम टेम्परेचर पे लेके आ गई उसे और अच्छी धोई हुई भरनी थी मेरी, बहुत ही अच्छे से साफ धोकर नितार कर पोंछ कर कांच की शीशी वाली बरनी है, इसमें मैंने इसे डाल दिया है। अब आप क्या करेंगे, इसे ढक कर फ्रिज में एक मिनट तक रखकर आप खा सकते हैं। फ्रिज में ही रखिएगा। और ऊपर जो तेल आता है वो भी चिली ऑयल होता है, तो वो जो चाउमीन है उसके ऊपर ये तेल डालकर खाएं, फ्राइड राइस के ऊपर डालकर खाएं, बहुत ही बढ़िया लगता है। वैसे मैंने ये सारी चाइनीज़ रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अपलोड की, आप लोगों के लिए पूरा सारा प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।